दोस्तों, ये बच्चा जो कि रोज स्कूल बंक करता था, आज इसकी माँ इसका हाथ पकड़कर स्कूल के लिए छोड़ने जाती है, लेकिन माँ को कुछ जरूरी काम था। अब वो दुकानदार से कहती है कि आप मेरे बेटे का जरा ध्यान देना, मैं अभी आती हूँ। तभी दुकान में एक आदमी आता है जो कि वहाँ पर पिंजरे में रखे हुए कबूतर का दाम पूछता है। इस पर दुकानदार इसकी कीमत 200 रुपए बताता है। ये लड़का इनकी बातें सुन रहा था। अब ये दुकानदार की नजर बचाकर वहाँ से भाग जाता है। जब माँ को बच्चे के भागने की बात पता चलती है तो माँ गुस्से में बेटे को खाना भी नहीं खाने देती। अब अगले दिन बच्चा फिर से स्कूल जाने के लिए निकलता है। तब माँ लड़के का पीछा करती है। पीछा करते करते स्कूल तक आ जाती है, मगर लड़का स्कूल में पहुंचने से पहले ही भाग जाता है और एक मंदिर में जाकर वहां पर दान किए हुए पैसों को इकट्ठा करने लगता है। माँ अभी भी उसका पीछा कर रही थी, वो ये सब देखती है। अब लड़का सारे पैसे इकट्ठा करके दुकानदार से वो कबूतर खरीद लेता है और उसे आजाद कर देता है। साथ ही दुकानदार से कहता है, अगर आप पक्षी पकड़ना छोड़ दोगे तो मैं रोज स्कूल जा पाऊंगा और माँ की डांट भी नहीं सुननी पड़ेगी। और सच्चाई जानकर माँ उसे गले से लगा लेती है।